हेलो जय हिंद, मैं शुभम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की जो हमारी क्लास है ये हमारी SSC GD constable 2023 के लिए होने वाली है और आज फिर से हम जीके जीएस का एक प्रैक्टिस सेट नंबर डिस्कस करने वाले हैं जो कि प्रैक्टिस सेट नंबर दो है। इसके अंदर हम टीसीएस में पूछे गए लेटेस्ट दो तीन वर्षों के प्रश्न डिस्कस करेंगे और यहाँ पर मैंने जो भी प्रश्न लिए हैं ना, ये सभी के सभी आने वाली जितनी भी परीक्षाएं हैं उसमें रिपीट हो सकते हैं। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड हैं। प्रश्न वही लिए हैं जिनके एग्जाम में आने के चांस हैं। उम्मीद करूंगा सेशन सभी को हेल्पफुल लगेगा। सभी को टेस्ट बिल्कुल कंप्लीट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा प्रश्नों की जो टोटल संख्या होने वाली है वो टोटल तीस होने वाली है और टारगेट मिनिमम आज के टेस्ट में कम से कम भाई 25 के आसपास क्वेश्चन ठीक कर देना है आपको। आज का टेस्ट इतना इजी और मीडियम लेवल का है। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, मुगलों के विरुद्ध हल्दी घाटी का युद्ध किसने लड़ा था? महाराणा प्रताप, राणा सांगा, राजा जयसिंह या फिर राणा कुंभा? जल्दी से आंसर करिएगा। Question very very important, answer कर दीजिए जल्दी से। देखिए हल्दी घाटी का युद्ध जो है यह 1576 में लड़ा गया था। पहला क्वेश्चन आपके पास हमेशा बनेगा एग्जाम में, ठीक है जी। दूसरा, यह जो युद्ध है महाराणा प्रताप के साथ लड़ा गया था, ठीक है। महाराणा प्रताप वर्सेस अकबर के बीच में यह युद्ध लड़ा गया है, ये आपको ध्यान रखना है। आपसे यह भी पूछता है कि किसके किसके बीच में लड़ा गया है हल्दी घाटी का युद्ध, तो महाराणा प्रताप और अकबर। दूसरी चीज देखिए, ये जो राणा सांगा हैं इनके बारे में आपको पता है ना, खानवा का युद्ध हुआ था। खानवा का युद्ध किसके बीच में हुआ था? तो खानवा का युद्ध बाबर वर्सेस राणा सांगा के बीच में हुआ है 1527 में। कब हुआ है? 1527 में। अब आते हैं राजा जयसिंह पर, इनसे बहुत क्वेश्चन बनते हैं इंपॉर्टेंट एग्जाम में। पहला प्रश्न पूछते हैं ये कहाँ के शासक थे? तो ये राजस्थान में आमेर के शासक थे, आमेर के शासक थे, ठीक है जी। राजा जयसिंह द्वितीय, राजा जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण किया है, यह भी प्रश्न एग्जाम में आता है। राणा कुंभा से क्या प्रश्न बनता है? राणा कुंभा से प्रश्न बनता है जो चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ है, ठीक है ना, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ जिसको कीर्ति स्तंभ भी कहा जाता है, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था, ये आपको पता होना चाहिए, निर्माण करवाया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके सामने सेकंड है, भारत और जम्मू कश्मीर राज्य के बीच परिग्रहण समझौते पर डैश में हस्ताक्षर किए गए। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन थोड़ा सा हटके है, थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। आंसर जल्दी से करिएगा, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है इसलिए यहां पे है आपके सामने, जल्दी से आंसर कर दीजिए।
हाँ जी, क्या आंसर कर रहे हैं सभी? आंसर करिए जल्दी से। देखिए 26 अक्टूबर 1947 आपको डेट याद रखनी है, ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके सामने है थर्ड, बैक्टीरिया द्वारा होने वाला रोग निम्नलिखित में से कौन सा है? बैक्टीरिया से आप क्या समझते हैं भाई? बैक्टीरिया मतलब जीवाणु। अगर आपसे पूछे जीवाणु की खोज किसने की, तो जीवाणु की खोज की है ल्यूवेन हॉक ने। ठीक है, ये जरूर पूछता है जीवाणु की खोज किसने की है, ल्यूवेन हॉक ने। जीवाणु द्वारा होने वाले रोग प्रोटोजोआ, कवक और विषाणु। ठीक है, इनके द्वारा जो भी रोग होते हैं इनके कारक और ये रोग किस अंग को प्रभावित करते हैं, ये क्वेश्चंस हमेशा बनते हैं, आपको पता होने चाहिए। और अगर इनसे एग्जाम में प्रश्न ना भी आए तो भी आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, ये नॉलेज आपके पास होनी चाहिए, एकदम अच्छे से रटे होने चाहिए। अब देखिए यहाँ पे typhoid option D correct answer हो जाएगा। टाइफाइड क्या है? एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। टाइफाइड किस अंग को प्रभावित करता है? तो ये आंत को प्रभावित करता है, ये ध्यान रखना है। किसको प्रभावित करता है? इंटेस्टाइन को। ठीक है जी, इसके जीवाणु का नाम क्या है? Salmonella typhi. अब देखिए हेपेटाइटिस ए क्या है? यह एचबी वायरस के कारण होता है। ठीक है, वायरस के द्वारा होने वाला रोग है और यह लीवर को इफेक्ट करता है। किसको प्रभावित करता है? तो यह लीवर को प्रभावित करता है। पोलियो, पोलियो से अक्सर एग्जाम में प्रश्न बनता है। ठीक है ना, पोलियो के टीके का आविष्कार किसने किया है, यह भी प्रश्न बनता है, जोनास ई साल्क ने। ठीक है, चिकन पॉक्स और पोलियो ये भी वायरस के द्वारा ही होने वाले रोग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वर्तमान में पंजाब के मुख्यमंत्री कौन हैं? वर्तमान में पंजाब के मुख्यमंत्री कौन हैं? ये तो आपको पता होने चाहिए। मुख्यमंत्री, राज्यपाल, भारत में कौन क्या है, ठीक है, भारत में इंपॉर्टेंट नियुक्तियां, बुक्स, करंट अफेयर्स, ये आपको सारे करवाए जाएंगे। एक बार वैकेंसी आ जाने दो, तब तक आप प्रैक्टिस में लगे रहिएगा। अभी से प्रैक्टिस करते रहिए, टच में रहिए। आपको नहीं पता कि कौन सा प्रश्न कौन से एग्जाम में किस शिफ्ट में आएगा, ठीक है ना। आप एक विद्यार्थी हैं तो आपको सारे प्रश्न पढ़ने पड़ेंगे, समझने पड़ेंगे और अच्छे से उनको याद करना पड़ेगा। याद कब होगा? जब उसको आप बार बार रिवीजन करेंगे, प्रैक्टिस सेट लगाते रहेंगे, अदर उस प्रैक्टिस सेट में भी वो क्वेश्चन कहीं से आ जाएगा तो वो क्वेश्चन आपका स्ट्रांग हो जाएगा। वर्तमान में पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान हैं। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। ये पूछता है किस पार्टी से हैं? आम आदमी पार्टी, ठीक है ना, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, आपसे पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, अनुसूचित क्षेत्र के प्रशासन का विशेष उत्तरदायित्व किसके पास होता है? थोड़ा सा डीपली है ये जो प्रश्न है ना, ये आपके आरआरबी, आरपीएफ, ठीक है ना, आरआरबी क्यों लिख रहा हूं मैं, ये प्रश्न जो है ये आपके आरपीएफ के 2019 के एग्जाम में आया है। प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और कंपनी तो टीसीएस ही है जिसने पेपर लिया है। आंसर करिए, अनुसूचित क्षेत्र के प्रशासन का विशेष उत्तरदायित्व किसके पास होता है? राज्य का मुख्यमंत्री, राज्य का गृह मंत्री, राज्यपाल या राष्ट्रपति? आंसर देखिए 90% गलत आंसर करेंगे। जो राज्यपाल आंसर देगा ना भाई, उसका ही बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वाला। ऑप्शन सी क्या सभी आंसर दे रहे हैं? चलिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। निम्न में से कौन सा राज्य अरब सागर के किनारे स्थित नहीं है? अरब सागर के किनारे स्थित नहीं है। समझ रहे हो बात को? प्रश्न आपसे क्या क्या बनता है? अरब सागर में कौन सी नदियां गिरती हैं? अरब सागर में गिरने वाली नदियां, ठीक है ना, गिरने वाली नदियां। इसके अलावा बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां, ये इंपॉर्टेंट है, ये अभी आपको याद होने चाहिए अच्छे से, इनको लिख लीजिएगा, इनको कवर कर लीजिएगा। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां। अब इधर देखिए एक प्रश्न पे, कौन सा राज्य अरब सागर के किनारे स्थित नहीं है? केरल, गोवा, महाराष्ट्र और प्लस एक और है कर्नाटक। ये राज्य अरब सागर में स्थित हैं। आंध्र प्रदेश आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंध्र प्रदेश जो है अरब सागर में स्थित नहीं है, अरब सागर के किनारे स्थित नहीं है। ठीक है जी। अरब सागर में गिरने वाली नदियां क्या हो जाएंगी? नर्मदा नदी, साबरमती नदी, बहुत सारी नदियां हैं, ठीक है ना, माही नदी, काफी नदियां हैं। <coughs> ऐसे बंगाल की खाड़ी में ब्रह्मपुत्र नदी, कृष्णा नदी, कावेरी नदी, गोदावरी नदी, गंगा नदी, ये बहुत सारी नदियां हैं जो बंगाल की खाड़ी में भी गिरती हैं। सेवन नंबर प्रश्न देखिए, दक्षिण एशियाई खेल संघ द्वारा ढाका बांग्लादेश में डैश में संपन्न हुए खेलों में कबड्डी को शामिल किया गया था। प्रश्न समझ में आया है आपको? प्रश्न क्या बोला है कि जो दक्षिण एशियाई खेल संघ है उसके द्वारा कबड्डी को कब शामिल किया गया, जो खेल इस सन में बांग्लादेश में हुए थे। ठीक है, ये आपको बताना है। ये थोड़ा सा उलझा के पूछा है, आपसे डायरेक्ट पूछता दक्षिण एशियाई खेल संघ द्वारा कबड्डी को कब शामिल किया गया, तो 1984 में शामिल किया गया था। कहां पर हुए थे 1984 वाले? तो ये ढाका बांग्लादेश में। ऐसे प्रश्न बनता तो आप आसानी से कर देते, ठीक है ना, समझ पा रहे हैं? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है भाई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने आठ। मनुष्य में सामान्य श्वसन की प्रबलता कितनी होती है? दस डेसिबल, जीरो डेसिबल, सौ डेसिबल, पचास डेसिबल। ये भी प्रश्न आरपीएफ का है भाई, आरपीएफ कांस्टेबल 2019।
डेसिबल आपको पता है ना, ध्वनि मापने की इकाई है डेसिबल, ठीक है। श्वसन करेंगे तो भाई हल्का फुल्का कुछ शोर तो होता ही है ना इंटरनली, प्रबलता कितनी होती है उस शोर की, ये आपको बताना है बस। करिए आंसर, क्या आंसर करेंगे? प्रश्न वही लेके आएंगे जो इंपॉर्टेंट होंगे। अब ऊपर ऊपर से मैं आपको हर रोज रोज पढ़ा दूं कि भारत का पहला राष्ट्रपति कौन था, भारत में सबसे लंबा बांध किस नदी पर है, भारत की सबसे लंबी नदी, तो ये तो सबको पता है। वैसे प्रश्न भी बीच में आएंगे पर सारे तो वो नहीं करवा पाऊंगा ना, बिल्कुल आसान आसान है। जब हम मैराथन क्लास करवाएंगे आपको तो हम बेसिक की अलग से मैराथन क्लास करवाएंगे, एडवांस लेवल की अलग से। यहाँ पे 10 डेसिबल होगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे है क्वेश्चन नंबर 9 इकोनॉमिक्स से, और इकोनॉमिक्स से एक प्रश्न 100% मिलेगा आपको। आपूर्ति के नियम के अनुसार जब उत्पादन का मूल्य घटता है तो आपूर्ति की मात्रा स्थिर रहेगी, कभी बढ़ेगी कभी घटेगी, घटेगी या फिर बढ़ेगी। आपूर्ति का नियम क्या कहता है भाई? आपूर्ति का नियम कहता है कि जब उत्पादन का मूल्य घटेगा तो आपूर्ति की मात्रा भी घटेगी, उत्पादन का मूल्य बढ़ेगा तो आपूर्ति की मात्रा भी बढ़ेगी, ठीक है। तो यहां पे क्या है, उत्पादन का मूल्य घट रहा है तो आपूर्ति की मात्रा भी घटेगी, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन सी दिया है सभी ने। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 10, आजा भाई, चलिए आंसर कर दीजिए जल्दी से। टेबल टेनिस में प्रयुक्त उपकरण पैडल दर्शाता है, स्कोरबोर्ड को, नेट, बॉल या फिर bat. Table tennis, table tennis क्या है? टेबल टेनिस आपको पता है ना, चाइना का राष्ट्रीय खेल है, चाइना का नेशनल स्पोर्ट है, राष्ट्रीय खेल है। टेबल टेनिस को पिंग पोंग भी कहते हैं चाइना में, चाइना में इसको पिंग पोंग कहा जाता है। पिंग पोंग नाम सुन के हंसी पता नहीं क्यों आती है बार बार। अब देखो, टेबल टेनिस में एक खिलाड़ी होते हैं सिंगल्स में, ड्यूअल खेलेंगे तो दो दो प्लेयर भी हो जाते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, जो पैडल होता है ना, जो टेबल टेनिस में जो रैकेट होता है उसको पैडल बोलते हैं, या फिर उसको हम बैट भी बोल देते हैं, उसको रैकेट भी बोल देते हैं। जिससे टेबल टेनिस में बॉल को पुश किया जाता है उसको पैडल, रैकेट और बैट कुछ भी कह सकते हैं, ये तीनों सेम हैं। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 11 है। कैसे छोटे छोटे हो रहे हैं भाई, आओ सिंपल है, आंसर कर दीजिएगा।
प्रश्न है कि भिलाई इस्पात कारखाना, भिलाई इस्पात कारखाना किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। जल्दी से आंसर कर दीजिए। अभी तक लाइक नहीं किया है आपने सेशन को तो भैया लाइक कर दीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सेशन कैसा लग रहा है ये भी कमेंट करके जरूर बताएंगे। उम्मीद करूंगा सेशन पसंद आ रहा होगा। प्रश्नों का जो कलेक्शन है वो वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एकदम सुपर कलेक्शन छाटा है, बिल्कुल कंप्लीट। भिलाई इस्पात कारखाना छत्तीसगढ़ में है, ऑप्शन बी आंसर दिया है सभी ने। आगे बढ़ते हैं बारह नंबर, पहली जैन परिषद कहां आयोजित की गई? जैन परिषद टोटल दो हुई हैं। एग्जाम में पूछता है ना कितनी जैन परिषदें हुई हैं, टोटल दो जैन परिषद हुई है। पहली कहां आयोजित की गई यह भी पता होना चाहिए, दूसरी कहां आयोजित की गई यह भी पता होना चाहिए। देखो दूसरी तो वल्लाभी में आयोजित हुई है, ठीक है, यहां पे ये क्लियर है। पहली जो है ये पाटलिपुत्र में हुई है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। हमसे एक प्रश्न और पूछ देता है कभी-कभी कि जो पहली जैन परिषद है या फिर दूसरी जैन परिषद है, ठीक है ना, दोनों में से कुछ भी पूछ सकता है। पहली जैन परिषद की अध्यक्षता किसने की, इसका कमेंट कर दो एक बार। पहली जैन परिषद की अध्यक्षता किसने की है? तो ये की है भाई स्थूलभद्र ने। किसने की है? स्थूलभद्र ने। और दूसरी जैन परिषद जो कि वल्लाभी में हुई थी, इसकी अध्यक्षता किसने की है, ये आपको कमेंट करके बता देना है, ठीक है ना। बड़ा लंबा नाम है और आसानी से याद कर पाओगे, ठीक है। अभी हिंट भी नहीं दूंगा मैं आपको, क्षमा क्षमा आता है नाम में, ध्यान रखिएगा। अध्यक्षता किसने की है ये होमवर्क है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। गोदावरी नदी की सहायक नदी निम्न में से कौन सी है? करिएगा भाई जल्दी से आंसर। गोदावरी की सहायक नदी का नाम क्या है? गोदावरी नदी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे दो से तीन प्रश्न बनते हैं एग्जाम में। पहले इधर डिस्कस करते हैं प्रश्न को। गोदावरी की सहायक नदी के आंसर दे रहे हो, क्या सभी ने सबरी आंसर दिया है? सबरी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है ना। सबरी के साथ साथ इंद्रावती, इंद्रावती जो नदी है यह भी गोदावरी की सहायक नदी है भाई। वैन गंगा, वैन गंगा, इसके साथ साथ पैन गंगा, ये सभी गोदावरी की सहायक नदियां हैं, ठीक है। इसके अलावा मूसी से क्या प्रश्न बनता है? हैदराबाद शहर किस नदी पर स्थित है? कौन सा शहर हैदराबाद किस नदी पर है? तो मूसी नदी पर स्थित है, हैदराबाद मूसी नदी पर स्थित है। बेतवा से प्रश्न बनता है, बेतवा यमुना की सहायक नदी है भाई, यमुना की सहायक नदी है।
सहायक नदी। ये लूनी नदी हमने कल डिस्कस किया था, अरावली की पहाड़ियों से निकलती है। कल की क्लास में मैंने डिस्कस किया है आपसे। ये राजस्थान और गुजरात में बहती है, प्लस ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। माउंट एकांकागुआ डैश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। माउंट एकांकागुआ डैश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। उत्तरी अफ, अफ्रीका, क्या है ये? देखो, उत्तरी अमेरिका, ठीक है, इसके अलावा दक्षिण अमेरिका, बाकी दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यहां पे ऑप्शन गड़बड़ हो गया, ठीक है ना। ये तीन ऑप्शन है, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। आंसर कर दीजिएगा जल्दी से। क्या प्रश्न है? माउंट एकांकागुआ किसकी सबसे ऊंची चोटी है? तो यह दक्षिण अमेरिका की ऊंची चोटी है। यहां पे आपका दक्षिण अमेरिका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दक्षिण अमेरिका में अर्जेंटीना में स्थित है ये, दक्षिण अमेरिका के अर्जेंटीना में है ये माउंट एकांकागुआ। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह आपके सामने स्क्रीन पर। टीसीएस का पूछा हुआ परफेक्ट प्रश्न, ये प्रश्न दो से तीन बार रिपीट हुआ है अभी टीसीएस के लास्ट के तीन साल में। बोला है डैश कला और शिल्प की एक विस्तृत श्रृंखला के लिए डिजाइन और सिद्धांतों का वर्णन करती है। गंधर्ववेद, आयुर्वेद, शिल्प शास्त्र, धनुर्वेद। शायद आपको नाम से पता लग जाए, प्रश्न में भी नाम छुपा है और नाम ऑप्शन में भी छुपा है। जल्दी से आंसर करिए, क्या सभी शिल्प शास्त्र को दे रहे हैं? ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा सभी ने ऑप्शन सी को दिया होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर कर दीजिए एक बार। सोलह नंबर, सोलह है पट्टचित्र निम्न में से किस राज्य की पारंपरिक चित्रकला है? एक चीज देख लो, नृत्य, ठीक है ना, स्टैटिक जीके के मैं कुछ इंपॉर्टेंट बता रहा हूं आपको, ये हमेशा प्रश्न बनेंगे इनसे, स्टैटिक जीके से। नृत्य आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा क्या है, चित्रकला, जैसे वारली चित्रकला किस राज्य की है, मधुबनी चित्रकला किस राज्य की है, पटचित्र किस राज्य की चित्रकला है, ठीक है ना। ये प्रश्न हमेशा बनते हैं। जनजातियां, और भी बहुत सारे टॉपिक हैं, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं भाई। देखो पटचित्र जो है ये ओडिशा की पारंपरिक चित्रकला है, ऑप्शन ए करेक्ट है, आंसर मैच कर लीजिएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, आपके सामने है मरुस्थलीय मिट्टी निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है? अगर ये भी प्रश्न गलत करोगे ना तो फिर आप बहुत पीछे हो तैयारी में। इसमें आपको कुछ सोचना नहीं है, ये बस प्रश्न जबरदस्ती बनाया गया है। प्रश्न एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए। मरुस्थलीय मिट्टी यानी कि रेगिस्तानी मिट्टी कहां पर पाई जाती है? जल्दी से आंसर करिएगा। और आप लोग भाई सेशन को शेयर नहीं करते हैं, शेयर भी किया कीजिए, ठीक है ना। लाइक शेयर सब्सक्राइब किया कीजिएगा जरूर। कहां पर? Rajasthan, option D correct answer दिया है जिसने, उनका राइट है। 18 नंबर, टोटल 30 प्रश्न डिस्कस करेंगे। टारगेट मैंने आपको आज 25 क्वेश्चन का दिया है भाई, अचीव कर लेना इतना कम से कम। ये देखिए, निम्न में से संगम साहित्य का कौन सा ग्रंथ व्याकरण और काव्य शास्त्र से संबंधित है? संगम साहित्य का कौन सा ग्रंथ व्याकरण और काव्य शास्त्र से संबंधित है? ऑप्शन अवेलेबल है, आंसर कर दीजिए। जो यहाँ पे ऑप्शन बी को दे रहा है तोलकाप्यम, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको नजरअंदाज मत करना। ये जितने भी प्रश्न लिए हैं ना, ये सभी रिपीट होने के चांस है, आगे आने वाली परीक्षाओं में आने के चांस हैं, और ये प्रश्न आपको आने ही चाहिए किसी भी कीमत पर। दूसरी चीज आपसे उल्टा पूछ सकता है, तोलकाप्यम किससे संबंधित है? तो व्याकरण और काव्यशास्त्र से। किस काल से संबंधित है? तो संगम काल से। ठीक है जी। 19 नंबर देखिए प्रश्न आपके सामने, लक्षद्वीप केंद्र शासित क्षेत्र निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आता है? इसका मतलब क्या है कि लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय कहाँ है? अगर लक्षद्वीप में कुछ भी होता हो, ठीक है ना, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वहां पे नहीं है, अगर वहां पर मान लीजिए कुछ भी हनन हो रहा हो या फिर कुछ भी किसी को रिपोर्ट करनी हो, कोई भी बड़ा फैसला लेना हो, तो लक्षद्वीप का जो उच्च न्यायालय है वो कहां पे है इनमें से? केरल जो आंसर दे रहे हैं उनका करेक्ट आंसर है केरल हाई कोर्ट के अंतर्गत लक्षद्वीप का हाई कोर्ट है। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है 20 नंबर, 1968 में कृषि में हरित क्रांति की प्रभावशाली प्रगति को आधिकारिक तौर पर दर्ज करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पहली फसल है? इतना लंबा प्रश्न आपने देखा है, ये टीसीएस में पूछा गया है, टीसीएस के एग्जाम्स में ही। आप अगर कंफ्यूज हो जाओगे तो फिर फंस जाओगे। हरित क्रांति का संबंध, हरित क्रांति ने सर्वाधिक योगदान जो है वो खाद्यान्न में दिया था, और उसमें भी जो प्रमुख फसल थी वो कौन थी? गेहूं थी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा, जिसने ऑप्शन सी को दिया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21, आखिरी के 10 प्रश्न है भाई। किस खिलाड़ी का संबंध कुश्ती से है? इसको मत गलत कर देना, ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। किस खिलाड़ी का संबंध कुश्ती से है?
जिसने यहाँ पे विनेश फोगाट आंसर दिया है उनका करेक्ट आंसर है। किदाम्बी श्रीकांत का संबंध बैडमिंटन, ये खिलाड़ी तो आपको पता होने चाहिए। Neeraj Chopra world athletic championship में अभी भी गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने, इनसे प्रश्न तो भाई बनेगा एग्जाम में। नीरज चोपड़ा भाला फेंक, इंग्लिश में बोलते हैं javelin throw. PV Sindhu always badminton. चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं 22 नंबर, दिल्ली से संबंधित विशेष प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए हैं? दिल्ली से संबंधित विशेष प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिए गए हैं? एक प्रश्न और आपसे मैं पूछता हूं यहां पे कि दिल्ली को एनसीआर का दर्जा कब दिया गया? एनसीआर का दर्जा किस संशोधन के तहत दिया गया? लीजिए, किस संशोधन अधिनियम के तहत दिया गया? इन दोनों प्रश्नों का आंसर कर दीजिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दिल्ली से संबंधित विशेष प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ऑप्शन बी करेक्ट है। अनुच्छेद दो सौ उनतालीस के डबल ए पार्ट में है, ठीक है ना। अब देखिए, दिल्ली को एनसीआर का दर्जा किस संशोधन अधिनियम के तहत दिया गया? तो ये आंसर आप ध्यान रखिएगा, उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम, ठीक है। मैं छोटा लिख रहा हूं ताकि यहां पे आ जाए अधिनियम। अगर सन पूछेगा तो 1991, 1991, ये ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला है, भारतीय अर्थव्यवस्था की सांख्यिकी संबंधी विवरणिका का प्रकाशन किस संस्था द्वारा किया जाता है? थोड़ा सा दिमाग लगा लो, प्रश्न निकाल ले जाओगे ये वाला। भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसकी जो सांख्यिकी संबंधी विवरणिका है, ठीक है, उसका क्या बोला है, प्रकाशन किस संस्था के द्वारा होता है? तो भाई बैंकों का bank RBI, reserve bank of India, स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में। ऑप्शन आपका बी ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसने ऑप्शन बी दिया है उनका करेक्ट है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। किसी राज्य के पदासीन राज्यपाल की उसके कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो जाने पर उसे राज्य में उसके पद के निर्वहन के लिए किसे नियुक्त किया जाता है?
अगर इस प्रश्न का आपने आंसर कर दिया तो आपने बहुत अच्छा आंसर किया है। राज्य का महाधिवक्ता, मुख्यमंत्री, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या फिर अंतरिम उपराज्यपाल। आंसर दीजिए, क्या आंसर करेंगे? देखो 90% दे रहे होंगे अंतरिम उपराज्यपाल, ये गलत आंसर है, ठीक है ना। किसी राज्य के राज्यपाल की अगर उसके कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो जाए तो या तो राष्ट्रपति वहां पे शासन कर सकता है या फिर राष्ट्रपति की सलाह से उस राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश भी वहां पर उसकी जगह नियुक्त किया जा सकता है, उसको कुछ समय के लिए प्रभार दिया जा सकता है। हमारा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, वियना शहर डैश नदी के किनारे स्थित है। Volga, Danube, Don, Rhine. Vienna से आप क्या समझते हैं? वियना भाई राजधानी है। वियना क्या है? राजधानी है किसकी? ऑस्ट्रिया की। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है? वियना है, ठीक है ना। वियना में ओपेक का हेडक्वार्टर भी है, पता है ना, पेट्रोलियम निर्यात संगठन। और ये जो है डेन्यूब नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी ने ऑप्शन बी को दिया है। चलिए फिर अगले प्रश्न पे चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है, निम्न में से किसे न्यूक्लियॉन कहा जाता है? न्यूक्लियॉन किसे कहते हैं, जल्दी से बताइए। इसको प्रश्न को दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। आपसे पूछ सकता है कि जो आपके परमाणु का नाभिक है उसके अंदर क्या होता है, ठीक है। तो प्रोटॉन और neutron option B correct answer हो जाएगा। जिसने ऑप्शन बी को दिया है उनका करेक्ट है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को न्यूक्लियॉन कहा जाता है क्योंकि ये नाभिक के एकदम भीतर राउंड लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक की कक्षाओं के बाहर चक्कर लगाते हैं, ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, एम एफ हुसैन डैश के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं। चित्रकला, संगीत, नृत्य, नाटक। आंसर करिएगा जल्दी से, क्या आंसर देंगे? सेशन कैसा लग रहा है आपको कमेंट साथ साथ करते जाइएगा। 30 में से कितने प्रश्न राइट किए हैं इसका भी कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। ये चित्रकला से संबंधित हैं, ये पेंटर हैं भाई, ठीक है। M F Husain option A correct है। 28 नंबर, ताजमहल डैश की याद में बनवाया गया था। लो भाई, अब इसका भी गलत मत कर देना, ये तो आसान है, इसका मत गलत कर देना आप। नूरजहां, गुलबदन बेगम, मुमताज या फिर जोधाबाई। करिए सभी आंसर, क्या आंसर देंगे?
ताजमहल, ताजमहल कहां पे है? आगरा में है। ताजमहल तो गए होंगे घूमने के लिए भाई। ताजमहल कहां है? आगरा में है। इसका निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था जी। ये भी प्रश्न एग्जाम में बनता है। किसकी याद में? बेगम मुमताज की याद में। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्लस अब इससे दो तीन प्रश्न और बनते हैं। इसका निर्माण कब हुआ? इसका जो निर्माण है वह कब हुआ? निर्माण कब हुआ? ठीक है, तो 1631 से 1653 तक इसका निर्माण चला था, लगभग 22 साल। इसको बनने में लगभग 22 वर्ष का समय लगा है। आपसे अगर पूछेगा कि जो ताजमहल है, ताजमहल के वास्तुकार कौन थे? वास्तुकार तो अहमद लाहौरी और उस्ताद ईशा खां। ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में प्रश्न यहां से बनते हैं भाई। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 29, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य किस वर्ष बना था? संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ, भारत जो है यूएनओ का मेंबर कब बना? देखो यूएनओ की स्थापना भी नाइनटीन उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई है और 1945 में ही भारत जो है वो यूएनओ का सदस्य बना था। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूएनओ का हेडक्वार्टर भी पूछ सकता है आपसे, तो हेडक्वार्टर कहां पे है? इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। क्वेश्चन नंबर 30 है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद हमारी क्लास ओवर है। सेशन कमेंट कर दीजिएगा, सेशन कैसा लगा है आपको। द्वितीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? खाद्यान्न में विकास, औद्योगिक क्षेत्र में विकास, संचार क्षेत्र में विकास या इनमें से कोई नहीं। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे दो तीन चीजें बताऊंगा जिनसे प्रश्न बनेगा एग्जाम में। टोटल जो है 12 पंचवर्षीय योजनाएं हो चुकी हैं, ये एक प्रश्न सिंगल है। देखो मैं सिर्फ पहली और दूसरी के बारे में बताऊंगा अभी। पहली जो पंचवर्षीय योजना है, पहली शॉर्टकट में लिख रहा हूं मैं, पहली जो पंचवर्षीय योजना है, एक तो आपसे पूछेगा उसकी अवधि, ठीक है, अवधि पूछेगा और पूछेगा किस मॉडल पर आधारित थी, किस मॉडल पर आधारित, ठीक है। और ऐसे ही दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि हमारा प्रश्न है, दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि, ठीक है, इसकी अवधि और किस मॉडल पर आधारित थी, देखो, जो पहली पंचवर्षीय योजना है ना, इससे क्या प्रश्न बनेगा, इसको मैं रफ कर देता हूं, दूसरी को हम ऐसे ही डिस्कस कर लेंगे। पहले इसका आंसर देखिए, द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है उद्योग क्षेत्र में विकास, इसका उद्देश्य था, ऑप्शन बी करेक्ट है। अब देखिए, पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 1956 तक चली थी। किस मॉडल पर आधारित थी? तो Harrod Domar model, Harrod Domar model पर आधारित थी। ठीक है, व्यक्ति का नाम है ये। इसके अलावा दूसरी पंचवर्षीय योजना, यहां पे मैं शॉर्टकट में लिखूंगा अब, दूसरी जो पंचवर्षीय योजना है इसकी अवधि 1956 से 1961 थी। ठीक है, ये किस मॉडल पर आधारित थी? तो ये महाल नोबिस, महाल नोबिस मॉडल पर आधारित थी। ठीक है, पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि पर ज्यादा योगदान दिया गया था, खाद्यान्न पर ज्यादा जोर दिया गया था। दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों पर जोर दिया गया था। ठीक है ना, ये बोकारो है, भिलाई है, ये दुर्गापुर इस्पात संयंत्र है, ये सभी दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही खोले गए हैं। ठीक है जी, तो यही था आपका आज का सेशन। मैं उम्मीद करूंगा सेशन पसंद आया होगा। एक बार कमेंट कर दीजिएगा आपके इन 30 में से कितने प्रश्न करेक्ट हुए हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि हमारी क्लासेस आपको पसंद आ रही होंगी। मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।